प्राजधानी लखनव के वीवी आईपी क्षेत्रा हजरत गंज हलवासिया मारकेट में स्थित पंजाब नेशनल बैंक में आज इत्वार की दोपहर भीशन आग लग गई बैंक बंध होने की वजह से जब आग काफी ज़्यादा फैल गई और धुनवे के साथ आग की लपते बाहर निकलने लगी तब लोगों को इससे अंदाजा लग पाया की बैंक के अंदर आग लगी है बियो मार्केट के आसपास मौजूद लोगों ने ततकाल प्रभाव से फायर ब्रिगेट को इस संबंध में सूचना दिया मौके पर फायर ब्रिगेट की कई गाड़ियां पहुँच गई घटनास्थल पर सीएफो विजे कुमार भी पहुँचे आग पर काबू पाने के बाद विजे कुमार ने पत्रकारों से वार्टा करते हुए बताया कि लगभग दमकल की साथ गाड़ियों ने मिलकर फायर फाइटर के कड़े संघर्ष के बाद आग पर काबू पा लिया है विजे कुमार ने कहा कि अभी यह स्पष्ट नहीं हो पाया कि आग किन कारणों से लगी मगर शौट सरकित से इंकार नहीं किया जा सकता है विजे कुमार ने कहा कि आग लगने के कारण बैंक में कितना नुकसान हुआ है इसका अभी अनुमान नहीं लगाया जा पाया है लेकिन परतम दिश्टे ऐसा लगता है कि बैंक बंग था जिन सार्ट सरक्यित की संभावना से इंकार नहीं किया जा सकते कि अंदर आग और किसी भाने के लिए क्या नुस्वान हुआ है देखिए आग को इस समय अल्मोस्ट कंट्रोल कर लिया गया है और अगले 15-20 में इसको पूरी तरह से बुझा लिया जाएगा आग जो है फर्स्ट फ्लोर पर एक पोने में कुछ केविन्स है ऐसा लगता है उस केविन से आग जनरेट हुई है या वहां से दूरू हुई है और और जगों पर लगी है अंदर केविन है पाइसे इना इना इन जैसा कि आप देख रहे है एतियम में आग नहीं पहुंच पाई है एक सुरचित है अंदर के कुछ केविन्स है जिसमें आग लगी है उसके फाल्स प्लोरिंग में पहुंच गई थी जिसको अब कंट्रोल कर लिया गया जाएगा जाच किया जाएगा उसके बाद ही पता चल लिया है और फर्स पोर तक आग पहुंची ही नहीं है तीक कि अ कि अ